आज का जो हमारा वीडियो है इसमें हम क्लासिफिकेशन ऑफ सॉइल से आपके लिए मोस्ट प्रीवियस ईयर के 70 क्वेश्चन लेके आए हैं। तो जिसने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है कर लीजिए, साथ में बेल आइकन जो होता है उसे भी प्रेस कर लीजिए। तो चलिए हम शुरू करते हैं आज की अपनी वीडियो। तो देखिए फर्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, what does symbol S P indicate. S P एक सिंबल है, वो क्या दर्शाता है? हमारे पास चार ऑप्शन दिए गए हैं। तो ऐसे क्वेश्चन आपको पता है कि हर एक स्टेट के जेई के एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो एसपी जो होता है वो होता है जो पुअरली ग्रेडेड सैंड होता है वो इंडिकेट करता है। एसपी देखिए एस से आपको पता है कि सैंड होता है एंड पी से क्या होता है, पुअर हो जाएगा कि गरीब सैंड है भाई, खराब सैंड है। गरीब तो वैसे हम ऐसे बोलते हैं लेकिन इसको खराब सैंड हम बोलते हैं। पी जो होता है पुअरली ग्रेडेड सैंड, जो सैंड जो है वो पुअरली ग्रेडेड है। ऑप्शन सी हमारा यहाँ पे आंसर हो जाएगा। उसी तरह से एक एस सी भी होता है, एस सी जो होता है वो क्लेई सैंड होता है, सैंड जो है भाई हमारा क्लेई है। उसी तरह से एस एम भी होता है एंड जो हमारा जो सैंड है वो कैसा है, सिल्टी सैंड है, सिल्टी सैंड। इस तरह से सिंबल होते हैं। अब अगला देखिए, the unified soil classification system was originally developed by, किसके द्वारा इसका विकास किया गया था? यूनिफाइड सॉइल क्लासिफिकेशन सिस्टम जो है किसके द्वारा इसका विकास किया गया था? टर्जांगी, अटरबर्ग, मोहोड या फिर कैसा ग्रैंडे, कौन सा है, कौन सा साइंटिस्ट थे? तो वो टर्जांगी ही थी। जब भी आपको सॉइल से आपको क्वेश्चन पूछा जाएगा तो मोस्ट ऑफ हमारा आंसर टर्जांगी ही रहता है। ऑप्शन ए हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा भाई। अब अगला क्वेश्चन देखिए, तो पार्टिकल साइज थोड़ा यहाँ पे मिस्टेक हो गया। Particle size of an aggregate bigger than चार पॉइंट पचहत्तर एम एम से ज़्यादा है बोल रहा है एंड स्मॉलर है सेवेंटी फाइव एम एम से, उसको हम क्या बोलते हैं? तो देखिए साढ़े चार से लेकर पचहत्तर एम एम के जो एग्रीगेट होते हैं उसको हम कोर्स एग्रीगेट बोलते हैं। अगर सेवेंटी फाइव से ज़्यादा हो जाएगा उसको हम साइक्लोपीन एग्रीगेट बोलते हैं। साढ़े चार चार पॉइंट पचहत्तर से कम होगा तो वो फाइन एग्रीगेट या फिर फाइन सैंड की कैटेगरी में आता है, ये भी इंपॉर्टेंट है। अगला देखिए, which soil will take year and decade to undergo full settlement after the new building is construction. कौन सा सॉइल होता है जो कि takes year and decade to undergo full settlement after the new building is constructed? तो वो क्ले होता है, क्ले मिट्टी जो होती है वो होती है। अब अगला क्वेश्चन देखिए, the sedimentation analysis for particle size distribution is adopted for the soil particle that are finer than. Sedimentation जो एनालिसिस होती है वो फाइन के लिए की जाती है, जो फाइन सैंड होते हैं उसके लिए की जाती है, तो वो 75 से होते हैं, फाइनर होते हैं, उसके लिए ही सेडिमेंटेशन एनालिसिस की जाती है। अगला क्वेश्चन देखिए, according to the Indian standard soil classification system silt is symbolise with letter. हमारा जो इंडियन स्टैंडर्ड का सॉइल क्लासिफिकेशन सिस्टम है उसके अकॉर्डिंग जो सिल्ट होती है उसका क्या सिंबल है, एस एम सी या फिर जी। तो सिल्ट जो है उसका एम सिंबल होता है, हमारे पास ए इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, which of the following is used in soil classification system. Soil की क्लासिफिकेशन के सिस्टम में कौन सा चार्ट जो होता है यूज किया जाता है? देखिए सारे ही यहाँ पे चार्ट दिए गए हैं कि कौन सा चार्ट आप यूज करते हैं सॉइल क्लासिफिकेशन सिस्टम में, तो सभी को पता है कि प्लास्टिसिटी चार्ट जो होता है उसको ही करते हैं। सी हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। अब अगला देखिए, in particle size distribution curve जो होता है उसमें इफेक्टिव डायमीटर जो होता है वो क्या होता है? इफेक्टिव साइज जो होता है सिंपली या फिर इफेक्टिव डायमीटर जो होता है वो डी टेन ही होता है। डी टेन जो होता है वही इफेक्टिव डायमीटर या फिर इफेक्टिव साइज होता है पार्टिकल साइज डिस्ट्रीब्यूशन कर्व जो होता है उसमें। अब यहाँ पे देखिए मैंने आपको इफेक्टिव साइज तो बता दिया, लेकिन एक क्या होता है, एवरेज साइज होता है, एवरेज साइज भी होता है। ये भी आपको पता होना चाहिए एवरेज साइज जो होता, साइज जो होता है सोइल का वो क्या होता है। इफेक्टिव साइज तो डी टेन होता है, लेकिन जो एवरेज साइज होता है वो डी फिफ्टी होता है। इन दोनों को आप याद रखिए। इफेक्टिव के बारे में एग्जाम में कई बार पूछा जा चुका है आपको, सॉरी इफेक्टिव साइज के बारे में आपसे एग्जाम में पूछा जा चुका है, एवरेज के बारे में हो सकता है कि आने वाले एग्जाम में आपसे पूछा जाए, तो इस चीज़ का आप खास ध्यान रखिए।
देखिए सिल्ट का सिंबल क्या होता है, एम ही होता है। ये क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा रिपीट होता है कई बार। एस का, सैंड का क्या होता है, क्ले का क्या होता है, ग्रेवल का क्या होता है, इस तरह के सिंबल जो होते हैं आपको पता होने चाहिए। अब यहाँ पे देखिए सेंसिटिव से क्वेश्चन पूछा गया है कि वैल्यू जो है दो से चार तक है, तो सॉइल जो होता है कौन सी क्लासिक कैटेगरी में क्लासीफाइड किया गया है इन चारों में से। अगर हमारी वैल्यू दो से चार है तो वो नॉर्मल कैटेगरी में आएगा, या फिर इनसेंसिटिव, या फिर सेंसिटिव सॉइल, या फिर एक्स्ट्रा सेंसिटिव, किसमें आएगा, लिटिल सेंसिटिव किसमें, मॉडरेट में आएगा, किसमें आएगा। तो देखिए दो से चार या फिर एक से चार वो नॉर्मल कैटेगरी में आता है, लेकिन यहाँ पे नॉर्मल आंसर नहीं दिया गया तो हम क्या मानेंगे, मॉडरेटली नॉर्मल सेंसिटिव जो होती है उसको आंसर मानेंगे। अगर हम ऐसे मिल्ड, माइल्ड, मॉडरेट कुछ इस तरह से लिखे तो हमारा आंसर नॉर्मल के लिए यही आता है, मॉडरेट जो होता है वही आता है। तो सी हमारा आंसर हो जाएगा यहाँ पर। अब अगला देखिए, unified soil classification system is almost similar to dash classification. किस क्लासिफिकेशन से सिमिलर है जो यूनिफाइड सॉइल क्लासिफिकेशन सिस्टम है, तो वो इंडियन स्टैंडर्ड सॉइल जो है उसके अकॉर्डिंग ही। अगला क्वेश्चन देखिए, which of the following has least wearing capacity. Least wearing capacity इन चारों में से किसके पास होती है? लीस्ट वेयरिंग कैपेसिटी की अगर हम बात करें तो लूज ग्रेवल के पास होगी। देखिए सॉफ्ट रॉक है, है तो रॉक ही ना, हार्ड रॉक है, रॉक है, कंपैक्ट ग्रेवल जो कंपैक्ट किए हुए ग्रेवल है, लूज ग्रेवल में वेयरिंग कैपेसिटी कम होगी, कंपैक्ट किए हुए हैं तो इसमें तो ज़्यादा ही, इससे ज़्यादा ही होगी। तो इन चारों से पूछा गया तो लूज ग्रेवल के पास ही वेयरिंग कैपेसिटी सबसे कम होगी। अब अगला क्वेश्चन देखिए, in plasticity chart A line generally separate. जो प्लास्टिसिटी चार्ट होता है उसमें बोला कि ये ए लाइन है, इसकी वैल्यू 0.73 कुछ इस तरह की वैल्यू होती है। तो ये ए लाइन जो होती है किसको सेपरेट करती है, तो ये सेपरेट करती है जो क्ले एंड सिल्ट होती है उसको सेपरेट करती है। एक साइड सिल्ट होती है, एक साइड क्ले होती है, आपको ये पता होनी चाहिए। जो ए लाइन के ऊपर होती है वो क्ले होती है यहाँ पर, एंड नीचे जो होती है वो सिल्ट होती है, सिल्ट को हम एम से डिनोट करते हैं। ये चीज़ आप ध्यान रखिए। अगला क्वेश्चन देखिए, soil which contain 90% of particle size of greater than 0.06 mm and less than 0.2 mm is, वो क्या होता है? उसको हम फाइन सैंड बोलते हैं। फाइन सैंड का साइज आप देख लीजिए क्या होता है, फाइन सैंड का साइज इंपॉर्टेंट है, ये भी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, soil which plot above A line is in plasticity chart is are known as. जो सॉइल होता है जिसको हम प्लॉट करते हैं ए लाइन के ऊपर प्लास्टिसिटी चार्ट में, उसको क्या बोलते हैं, clay, sand, silt, organic soil. तो ए लाइन के ऊपर मैंने पीछे बताया था क्ले होती है, सिल्ट जो होती है ए लाइन के नीचे होती है। अब यहाँ पे देखिए बोला कि प्लास्टिसिटी चार्ट होती है, इसमें ए लाइन को हम कैसे एक्सप्रेस करते हैं। तो ए लाइन जो होती है उसको I P, हमारे पास वैसे दो लाइनें होती है, पहले आप इसको देख लीजिए। ए लाइन जो होती है, एक ए लाइन होती है, एक यू लाइन होती है। तो ए लाइन जो होती है इसको I P zero point seventy three into W L minus twenty, ये ए लाइन की वैल्यू होती है। अगर हम यू लाइन की बात करें, यू लाइन जो होती है इसको भी हम I P से डिनोट करते हैं, is equal to zero point ninety into W L minus eight, ये ए लाइन की यू लाइन की वैल्यू होती है। ए लाइन यू लाइन दोनों को आप याद रखिए। ए लाइन के बारे में पूछा गया, हमारा सी इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। यू लाइन के बारे में पूछा हो तो आपको I P zero point ninety into W L minus eight ये वैल्यू होगी। अगला देखिए, shape of the particle size distribution curve is represent by the shape जो होती है पार्टिकल साइज डिस्ट्रीब्यूशन कर्व की, उसको हम कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, तो कोएफिशिएंट ऑफ कर्वेचर जो होता है इससे हम इसको एक्सप्रेस कर सकते हैं। जिसने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को दबा लीजिए।
अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, a particle size distribution curve gives an idea about. Particle size distribution curve जो होता है वो एक हमें आइडिया देता है किसके ऊपर, कि हमारा जो भाई सॉइल है वो कैसा है, क्ले है, सिल्ट है, कितना फाइन है, क्या है, किसमें वाटर कंटेंट कितना है। तो ऑप्शन ए हमारा आंसर यहाँ पर हो जाएगा। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, यूनिफॉर्मली ग्रेडेड सॉइल जो होता है उसकी कोएफिशिएंट ऑफ यूनिफॉर्मिटी यानी कि सी यू की वैल्यू पूछ रहा है किसके लिए, यूनिफॉर्मली ग्रेडेड सॉइल जो होता है, uniformly graded soil. Very important question है ये एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो यूनिफॉर्मली ग्रेडेड सॉइल जो होता है उसकी सी यू वैल्यू लेस देन 5 होती है, ये पॉइंट्स आप याद रखिए। और जो हमारे पास मीडियम ग्रेडेड होता है, यहाँ पे यूनिफॉर्मली के बारे में पूछा गया है, एक मीडियम भी होता है, मीडियम के बारे में आपस में मीडियम ग्रेडेड जो होता है उसके लिए 5 से 15 के बीच में वैल्यू होती है। एक वेल ग्रेडेड होता है, वेल ग्रेडेड होता है उसके लिए सी यू वैल्यू 15 से ज़्यादा होती है। अब हमसे यूनिफॉर्मली के बारे में पूछा गया तो हमारा आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर बी हमारा यहाँ पे आंसर हो जाएगा। 5 से कम बोला गया है, ऑप्शन बी आंसर हो जाएगा यहाँ पर। अब नेक्स्ट देखिए, एज पर हमारे Indian standard the soil with particle size less than 75 mu इनके माइक्रोन इज कॉल्ड एज। 75 से कम जो, अ, साइज के एग्रीगेट होते हैं उसको हम क्या बोलते हैं, माइक्रोन, उसको हम सिल्ट बोलते हैं। सिल्ट हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, in liquid limit test, liquid limit test जो होता है कैसा grind tool cut to groove of dash M M wide at bottom. Bottom पर कितने एम एम का काटते हैं, 12 एम एम का आप काटते हैं। ऑप्शन डी आंसर हो जाएगा यहाँ पर। अब देखिए प्लास्टिसिटी चार्ट बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ से न्यूमेरिकल भी पूछे जाते हैं और थोड़े बहुत क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं। तो देखिए according to the Indian standard soil classification system इस soil is describe by symbol M H, the soil is. M H जो होता है आपको पता है कि सिल्ट में आएगा, तो यहाँ पे देखिए ए ही हमारा आंसर यहाँ पे हो जाएगा, inorganic silt of high compressibility. देखिए हाई कंप्रेसिबिलिटी। अगला देखिए soil sample having most of the particle of all size term as. Soil जो होता है जिसके पास मोस्ट ऑफ पार्टिकल जो होते हैं वो सभी साइज के होते हैं, वो वेल ग्रेडेड सॉइल होता है। वेल ग्रेडेड सॉइल जो होता है उसके पास छोटे बड़े जो होते हैं वो सभी प्रकार के जो, अ, पार्टिकल होते हैं यानी कण जो होते हैं वो प्रेजेंट होते हैं वेल ग्रेडेड सॉइल में। ऑप्शन ए हमारा आंसर होगा यहाँ पर। अब देखिए नेक्स्ट बोल रहा है आप साइज़ के बारे में जितने भी क्वेश्चन आपको मिलते हैं आप सभी को याद कर लीजिए क्योंकि यहाँ पर एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं साइज से। तो ग्रेन साइज पूछा कि मीडियम, अ, ग्रेडेड सैंड जो होता है लाई करता है कौन सी वैल्यू से लेकर कौन सी वैल्यू तक। ये क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मैंने आपको सारे ही साइज बता के रखे हुए हैं। तो मीडियम के लिए पूछा गया तो हमारा आंसर यहाँ पर बी आंसर हो जाएगा मीडियम के लिए। अब 2 से 4.75 जो होता है वो बड़े कोर्स सैंड के लिए होता है, तो ये चीज़ आप याद रखिए। एंड, अ, यहाँ से यहाँ तक जो वैल्यू होती है ये किसके लिए वैल्यू वेरी करती है, ये फाइन सैंड जो होता है उसके लिए। अब देखिए तो कोएफिशिएंट ऑफ कर्वेचर जो होता है वेल ग्रेडेड सॉइल के लिए लाइज बिटवीन। देखिए पीछे हमसे क्या पूछा गया था, सी यू की वैल्यू पूछी गई, अब देखिए सी सी की वैल्यू पूछी गई है वेल ग्रेडेड के लिए। तो सी सी की वैल्यू 1 से 3 होती है वेल ग्रेडेड सॉइल के लिए। ऑप्शन कहाँ पे दिया गया, बी हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन देखिए, the coefficient of uniformity for well graded sand must be greater than. Sand के लिए हमारे पास वैल्यू पूछी गई है, सी यू की वैल्यू पूछी गई है सैंड के लिए। तो सैंड की अगर हम यहाँ पे बात करें तो छः इसकी वैल्यू होती है, छः से ज़्यादा होती है। ग्रेवल की बात करें तो इसके लिए चार से ज़्यादा होती है। तो सैंड के लिए पूछी है, हमारा आंसर सी आंसर हो जाएगा यहाँ पर। ये दोनों वैल्यू इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन देखिए, which one of the following represent the measure of particle size range. Represent measure of particle size range कौन सा होता है जो कि रिप्रेजेंट करता है? तो coefficient of uniformity C U जो होता है वो मेजर करता है पार्टिकल साइज की रेंज जो होती है उसको। अब देखिए बोल रहा है कि एज पर हमारे Indian soil classification system M I the symbol for, M I जो सिंबल होता है एम आई, एम एस तो हमने पढ़ लिया कि वही organic silt of high compressibility होती है। अब आई क्या चीज़ है ये भाई? तो आई जो होती है वो क्या होती है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो ये भी इनऑर्गेनिक सिल्ट होती है लेकिन मीडियम प्लास्टिसिटी होती है इसमें। ऑप्शन सी हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। अब अगला क्वेश्चन देखिए, as per Indian soil classification system inorganic silt of high compressibility defined by. तो ये हमने पीछे डिस्कस भी किया था, एम एच से हम इसको डिनोट करते हैं जिसके पास सिल्ट है, हाई कंप्रेसिबिलिटी है। तो जितने भी क्वेश्चन हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट है, मैं जल्दी जल्दी से वीडियो बनाने की कोशिश कर रहा हूँ ताकि हमारा जो Soil Mechanics है वो खत्म हो सके जल्दी, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा कमेंट्स मुझे मिल रहे हैं कि सर Soil Mechanics का मैराथन दो, तो इसलिए हम जल्दी प्रोवाइड कर रहे हैं। नेक्स्ट देखिए, as per soil classification system silty sand is denoted by the symbol. Silty sand जो होता है उसको हम कैसे डिनोट करते हैं? तो सिल्टी सैंड जो होता है हम उसको ऐसे डिनोट कर सकते हैं या फिर नहीं। मैंने आपको अभी बताया था सिल्टी सैंड जो होता है वही हमारा जो सैंड है वो सिल्टी है, सी हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे बोल रहा है कि the uniformity coefficient soil with usual notation is defined as, simply C U की वैल्यू क्या होती है सॉइल के लिए, तो वो होती है D sixty over D ten जो होता है हमारा आंसर होगा यहाँ पर। अगले क्वेश्चन में भी सेम वही पूछा गया कि यूनिफॉर्मिटी कोएफिशिएंट जो होता है is the ratio of following. C U जो होता है किसका रेशियो होता है, D sixty over D ten का जो रेशियो होता है वही सी यू होता है। अगला भी सेम वही क्वेश्चन पूछा गया लेकिन थोड़ा सा डिफरेंट पूछा गया है, uniformity coefficient of filter sand के लिए, फिल्टर सैंड के लिए उसको कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, D sixty over D ten जो होता है वही होता है सी यू। तो इस चीज़ को आप याद रखिए, डी हमारा यहाँ पे आंसर हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे बोल रहा है कि in which type of soil more than half the total material, more than half the total material by weight is larger than 75 micron I S sieve size, more than 50%, तो वो कोर्स ग्रेन सॉइल ही होते हैं जिसके लिए 75 एम एम माइक्रोन का सीव जो होता है उससे ज़्यादा होते हैं। ऑप्शन ए हमारा आंसर होगा यहाँ पर। अब ये वाला क्वेश्चन देखिए कई बार एग्जाम में पूछा गया कि बोला कि group symbol assign to silty sand, हमारे पास जो सैंड है वो सिल्टी है एंड जो क्ले है क्लेई सैंड है, वो सैंड जो है वो क्लेई है। कुछ इस तरह का क्वेश्चन पूछा गया तो हमारा आंसर जो मैंने यहाँ पे लिख दिया है वही सही है, तो सी हमारा यहाँ पे आंसर हो जाएगा।
अब अगला क्वेश्चन देखिए, तो uniformity coefficient D sixty over D ten for fine for the west filter medium sand के लिए वो कितना होता है? तो वेस्ट फिल्टर मीडियम सैंड के लिए दो होता है, ए हमारा यहाँ पर आंसर हो जाएगा। तो फ्रेंड्स जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया यार कर लो अभी फटाफट से, और वीडियो को शेयर करो अपने दोस्तों के साथ, फटाफट से वीडियो को शेयर करो अपने दोस्तों के साथ ताकि उनको भी वीडियो का फायदा मिल सके। अगला क्वेश्चन देखिए, which of the following soil has the uniformity coefficient of more than ten. C U की वैल्यू जो होती है दस से ज़्यादा किसके लिए होती है? वेल ग्रेडेड के लिए, कोर्स के लिए, यूनिफॉर्म के लिए या फिर पुअर के लिए? तो वो होती है वेल ग्रेडेड सॉइल के लिए। वेल ग्रेडेड सॉइल के लिए दस से ज़्यादा वैल्यू होती है, तो ये आप याद रखिए। अब अगला क्वेश्चन देखिए, the device use for easy separation. क्या बोला है यहाँ पर कि एक डिवाइस है जिसको हम यूज कर रहे हैं ईजी सेपरेशन के लिए ऑफ ड्राई डस्ट जो होती है, जो सूखी डस्ट होती है जिसका ऑफ दस से लेकर हंड्रेड म्यू एम, ये म्यू एम है साइज इज, वो क्या होता है? साइक्लोन होता है, ग्रेविटी सेटलिंग चैम्बर होता है, या फिर बैग फिल्टर या फिर स्क्रबर, क्या होता है ये? तो वो साइक्लोन होता है। साइक्लोन जो होता है वही होता है दस से हंड्रेड म्यू एम का साइज होता है उसका, जिसको हम यूज करते हैं ईजी सेपरेशन ऑफ डस्ट। अगला देखिए, डिलाइटेंसी ऑफ या फिर सबमर्जेंस करेक्शन फैक्टर जो होता है वो अप्लाई किया जाता है ओनली when. डिलाइटेंसी या फिर सबमर्ज करेक्शन फैक्टर जो, जो होता है वो अप्लाई किया जाता है जब हमारा एन वन की जो वैल्यू होती है एन वन वो पंद्रह से ज़्यादा होती है, उस केसेस में अप्लाई किया जाता है। यहाँ पर वन नहीं दिया गया लेकिन N one is greater than पंद्रह, तब डिलाइटेंसी या फिर सबमर्ज करेक्शन फैक्टर जो होता है वो अप्लाई किया जाता है। अगला देखिए, the consistency limit measure by the instrument is known as. Consistency limit जो होती है वो मेजर की जाती है बाय इंस्ट्रूमेंट, वो उस इंस्ट्रूमेंट का नाम आपको बताना है। तो देखिए यहाँ पे ट्रिक भी आपकी बन सकती है, कंसिस्टेंसी कैसा ग्रैंड है, सी हमारा आंसर हो जाएगा यहाँ पर। अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, coefficient of uniformity of a soil. C U जो होता है सॉइल के लिए वो क्या होता है? Less than one, equal to one, equal to या फिर लेस देन वन या फिर इक्वल टू या फिर ग्रेटर देन वन, तो वो डी हमारा आंसर होगा यहाँ पर। कभी भी सी यू की वैल्यू जो होती है वो एक से कम नहीं होती है, उसके बराबर होती है या फिर ज़्यादा ही होती है। अगला क्वेश्चन देखिए, if the value of uniformity coefficient of a soil sample is nearly equal to one, this sample will be design as. तो हम उसको ऐसे डिजाइन करते हैं, वो होती है हमारे पास uniformly graded soil, uniformly graded soil ही होती है वो। अगला क्वेश्चन देखिए, the maximum size of grain of silt. Silt का मैक्सिमम साइज क्या होता है? मैक्सिमम साइज, मिनिमम साइज भी पता होना चाहिए। तो मिनिमम साइज की बात करें जीरो पॉइंट टू एम एम इसका मिनिमम साइज होता है सिल्ट का, and zero point zero six M M जो होता है ये इसका मैक्सिमम साइज होता है। तो मैक्सिमम साइज हमारे पास ऑप्शन ए इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। कई जगह आपको ये भी देखने को मिलता है कि zero point seven five M M ये भी देखने को मिलता है सिल्ट का मैक्सिमम साइज। अब यहाँ पे भी सेम वही क्वेश्चन पूछा गया तो हमारा आंसर यही हो जाएगा सिल्ट के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, soil is said to be medium size. Medium size का अगर उसका सी यू जो होता है वो कितना होता है मीडियम साइज के लिए, तो मीडियम साइज के लिए जो वैल्यू होती है वो बिटवीन होती है पाँच से पंद्रह के बीच में, पाँच से पंद्रह के बीच में होती है। तो यहाँ पर देखिए थोड़े बहुत क्वेश्चन जो है, ऑप्शन जो है कंफ्यूजिंग दिए गए हैं, तो हमारा आंसर पाँच से दस ही हम इसको मान लेते हैं। दस से पंद्रह नहीं होती है वैल्यू, पाँच से पंद्रह होती है। तो यहाँ पे दस दिया गया तो हमारा आंसर बी आंसर हो जाएगा।
अगला क्या बोल रहा है, तो कोएफिशिएंट ऑफ कर्वेचर जो होता है वेल ग्रेडेड सॉइल के लिए must be in the range of, CC की वैल्यू जो होती है वेल ग्रेडेड सॉइल के लिए वो कितनी होती है, एक से तीन होती है, एक से तीन उसकी सीसी की वैल्यू होती है। अगला देखिए सीयू की वैल्यू पूछी है वेल ग्रेडेड सॉइल के लिए, तो मैं पीछे बता ही चुका हूँ पंद्रह से ज़्यादा होती है। डी हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा था, grain size of cobble soil particle के लिए, कोबल साइज जो होते हैं उसका साइज कितना होता है, अस्सी से तीन सौ एम एम उसका साइज होता है। डी इस क्वेश्चन में आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, an inorganic clay of high compressibility represented by symbol. Inorganic जो हाई कंप्रेसिबिलिटी क्ले होती है उसको हम सी एच से डिनोट करते हैं, सी एच हमारा आंसर होगा यहाँ पे बी। अगला देखिए, इंडियन स्टैंडर्ड का ये वाला IS कोड जो है किससे रिलेट करता है, तो ये जो IS कोड है वो सॉइल की क्लासिफिकेशन से रिलेट करता है, ए हमारा आंसर होगा यहाँ पर। अगला क्वेश्चन देखिए, soil classification of composite soil exclusively based on the particle size distribution is known as, उसको हम टेक्सरल क्लासिफिकेशन बोलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, minimum size of particle of silt, silt का साइज कितना होता है मैं आपको बता चुका हूँ, मिनिमम ये होता है, मैक्सिमम ये होता है। अब यहाँ पे देखिए दोनों ही क्वेश्चन सेम है। Effective size particle of soil is denoted by, effective size जो होता है सॉइल का वो क्या होता है, तो डी टेन जो होता है वो इफेक्टिव होता है। एवरेज भी मैं आपको बता चुका हूँ कि एवरेज कौन सा होता है, तो ए हमारा सॉरी बी हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, साइज ऑफ एपर्चर ऑफ डेढ़ सौ M M micron I sieve, डेढ़ सौ माइक्रोन का सीव जो होता है उसके लिए एपर्चर का साइज कितना होता है, तो एपर्चर का साइज होता है जीरो पॉइंट पंद्रह एम एम होता है। अगला क्वेश्चन देखिए, soil having particle of approximate the same size, soil जो होता है जिसका पार्टिकल साइज जो है अप्रोक्सीमेट सेम साइज के हैं उसको हम कौन सा सॉइल बोलते हैं, यूनिफॉर्मली ग्रेडेड सॉइल हम उसको बोलेंगे। सेम साइज के हैं लेकिन जो वेल ग्रेडेड होता है इसमें छोटे भी होते हैं बड़े कण भी होते हैं, लेकिन यूनिफॉर्मली में सेम साइज के पार्टिकल होते हैं। सी हमारा इस क्वेश्चन में आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, coarse grain soil will be lie on boundary classification when they have which of the percentage of fine grain, कितने परसेंटेज का फाइन ग्रेन होता है, तो पाँच से बारह परसेंट का फाइन ग्रेन जो होता है वो होता है। अगला देखिए, which of the following highest optimum moisture content, इन चारों में से हाईएस्ट ऑप्टिमम मॉइस्चर कंटेंट जो होता है किसके पास होता है हाईएस्ट, तो क्ले जो होती है आपको पता है कि क्ले जो होती है परमेबल नहीं होती है, तो क्ले होगी हमारे पास लो कैटेगरी की, उसमें आपको मॉइस्चर कंटेंट सबसे ज़्यादा देखने को मिलेगा। अगला क्वेश्चन देखिए, what kind of capacity is found to be greater in dense sand में, कैपेसिटी जो होती है किस तरह की आपको देखने को मिलती है डेंस सैंड जो होता है उसमें, डेंस सैंड में आपको बेयरिंग कैपेसिटी जो होती है वो देखने को मिलती है, बहुत ही ज़्यादा मैक्सिमम देखने को मिलती है। अगला क्वेश्चन देखिए, which of the following is a type of particle size test, इन चारों में से कौन सा ऐसा है जो कि पार्टिकल साइज टेस्ट है, तो वो होता है wet sieve, wet sieving, option C answer होगा यहाँ पर। अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, for equal spherical sand grain, equal spherical sand grain है, रेशियो पूछ रहा है कि between the most loose and dense state will be, loose and dense state का जो रेशियो होता है वो क्या होता है, दो पॉइंट छः होता है, दो पॉइंट छः आंसर ए हमारा होगा यहाँ पर।
अगला क्वेश्चन देखिए, if the material of a plane of a Casagrande liquid boundary device is soft in comparison to standard hard rubber on which a cup filled with clay paste, then तब क्या होता है, liquid limit of soil always rise. Liquid की जो लिमिट होती है हमेशा बढ़ती है, ए हमारा आंसर होगा यहाँ पर। अब सेम वही क्वेश्चन बार बार रिपीट हो रहा है कि क्ले का जो साइज, सिल्ट का जो साइज होता है वो क्या होता है, मिनिमम मैक्सिमम, इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन देखिए, इस soil has a average particle size कितना है, zero point two M M, it is predominantly, तो वो क्या होता है, तो उसको हम सैंड बोलते हैं, सैंड हम बोलते हैं जिसका साइज ये वाला होता है। अगला क्वेश्चन देखिए, how much is the effective diameter of particle for Stokes law to be applicable. Stokes law के लिए जो साइज होता है पार्टिकल का वो कितना होता है, स्टोक्स लॉ की बात करें तो वो, अ, लेस देन होना चाहिए इस वैल्यू से। ऑप्शन डी हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, quick sand phenomena is caused by. Quick sand का जो फिनोमिना होता है वो आपको देखने को मिलता है किस कंडीशन में, सीवेज प्रेशर में, पीजोमेट्रिक प्रेशर में, सैंड बकलिंग में या फिर वेलोसिटी हेड में। तो वो आपको पी-, सीपेज जो प्रेशर होता है उसमें देखने को मिलता है, इसकी वजह से देखने को मिलता है। अगला क्वेश्चन देखिए, तो अगला क्वेश्चन बोल रहा है कि soil grain size distribution curve gives an idea about the, किसके लिए आइडिया ये देता है कि हमारा जो टाइप ऑफ सॉइल है फिर उसका ग्रेड कैसा है, इसके बारे में आपको ये बताता है। पीछे आपको क्वेश्चन थोड़ा अलग था, ऑप्शन जो दिए गए थे यहाँ पे ऑप्शन अलग है। अगला लास्ट क्वेश्चन देखिए हमारे इस वीडियो का, inorganic soil with low compressibility is represented by. आपको पता है लो कंप्रेसिबिलिटी जो होती है हम उसको कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, एम एल से। सिल्ट जो है उसकी लो कंप्रेसिबिलिटी है, सी हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। तो फ्रेंड्स ये थे मोस्ट हमारे 70 क्वेश्चन। तो वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को दबा लीजिए। मिलते हैं ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो में।